प्रिय शिष्यों, आप सभी का साहित्य विमर्श चैनल में हृदय से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं हिंदी साहित्य के महान कवि कविवर कबीरदास जी के साखी का प्रथम भाग, जो दोहा संख्या एक से लेकर के सातवें तक है, उसकी व्याख्या मैं करूंगा। वीडियो के अंत तक आप लोग मेरे साथ जुड़े रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को टच करना मत भूलें, ताकि मेरे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। प्रिय शिष्यों, साखी जो शब्द है वो संस्कृत के शब्द साक्षी का तद्भव रूप है। हिंदी में साखी शब्द दो अर्थों में प्रयुक्त हुआ है। पहला, साक्षी का अर्थ गवाह, और दूसरा जो साक्षी का अर्थ है वो साक्ष्य से है, प्रमाण से है। अर्थात साखी का अर्थ गवाह या प्रमाण दोनों से हो सकता है। कबीरदास जी ने साखी शीर्षक इसलिए दिया है क्योंकि उन्होंने जो भी वर्णन किया है उसका उन्होंने स्वयं साक्षात्कार किया है। वह स्वयं उसके गवाह हैं, इसलिए वह स्वयं प्रमाणित भी है। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि स्वानुभूत आध्यात्मिक तथ्यों अथवा ज्ञान के वर्णन का नाम ही साखी है। अब हम साखी का एक एक दोहे की व्याख्या करेंगे। अब आप लोग स्क्रीन पर देखें, जो आपके पाठ्यक्रम में रखा गया है वो पहला दोहा है, बलिहारी गुरु आपणे देवहाड़ी कै बार, जिन मानिस तै देवता करत न लागी बार। अब इसकी इसका अर्थ आप लोग देखें। <clears throat> बलिहारी गुरु आपणे, बलिहारी का मतलब होता है न्यौछावर करना या अपने आप को समर्पित कर देना। गुरु आपणे, आपणे का मतलब अपने, अपने आप को मैं आप पर समर्पित कर देता हूँ। यह दोहा कबीरदास जी ने अपने गुरु के प्रति समर्पण भाव को अभिव्यक्त किया है। इस काव्य में उन्होंने गुरु महिमा पर विशेष बल दिया है। अपने गुरु के प्रति अपने आप को समर्पित करते हुए कहते हैं कि बलिहारी गुरु आपणे, हे गुरु, हे सच्चे गुरु, मैं अपने आप को आपके प्रति समर्पित करता हूँ। देवहाड़ी कै बार, देवहाड़ी का मतलब होता है दिहाड़ी। ये अगर इसको आप देखें, दिहाड़ी जो दिन भर का समय होता हो दिहाड़ी होता है। आप लोग दिहाड़ी मजदूर के रूप में जानते होंगे कि दिहाड़ी मजदूर दिन भर के समय का अपना मजदूरी जोड़ते हैं। तो यहाँ देवहाड़ी का मतलब होता है दिहाड़ी, और दिहाड़ी का मतलब एक दिन में। कै बार, कै बार का मतलब न जाने कितनी बार, कितनी ही बार या अनेक बार। तो बलिहारी गुरु आपणे देवहाड़ी कै बार, जिन मानिस तै देवता करत न लागी बार। तो पहले पंक्ति का अर्थ देखें कि बलिहारी गुरु आपणे, हे गुरु मैं अपने आप को आपके प्रति समर्पित करता हूँ, देवहाड़ी कै बार, एक दिन में न जाने कितनी बार समर्पित कर सकता हूँ। जिन मानिस तै देवता, जिन्होंने मुझ मनुष्य को, मानिस का मतलब होता है मनुष्य को, तय देवता मनुष्य से देवता, तय का मतलब से और देवता, मनुष्य से देवता बनाने में करत न लागी बार, एक क्षण का भी समय नहीं लगा। बार यहाँ पर क्षण के लिए है, समय के लिए है, देर के लिए है कि बिल्कुल देर नहीं लगी। करत न लागी बार मतलब बिल्कुल देर नहीं लगी। अब इसका फिर से एक बार अर्थ देखें कि बलिहारी गुरु आपणे देवहाड़ी कै बार, जिन मानिस तै देवता करत न लागी बार। मैं अपने गुरु प-, गुरु के प्रति अपने आप को दिन भर में या एक दिन में न जाने कितनी बार अपने आप को समर्पित कर सकता हूँ या न्यौछावर करता हूँ। जिन मानिस तय देवता, जिन्होंने मुझ जैसे मनुष्य को देवता बनाने में करत न लागी बार, एक क्षण का भी समय नहीं लगा या बिल्कुल देर नहीं लगी। अब पूरी व्याख्या आप देखें एक बार फिर से इसकी, तब और समझ में आएगा कि बलिहारी गुरु आपणे देवहाड़ी कै बार, जिन मानिस तै देवता करत न लागी बार। इसमें कबीरदास जी अपने गुरु को पर ब्रह्म के रूप में, ब्रह्म के रूप में मानते हुए ये कहते हैं कि वे अपने आप को अपने गुरु पर एक दिन में अनेक बार न्यौछावर कर सकते हैं, समर्पित कर सकते हैं। गुरु ने उनके जैसे शिष्य को मनुष्य से देवता बनाने में कोई देर नहीं की। और यहाँ ये पूरे दोहे का जो तात्पर्य है, जो भाव है, वो ये है कि गुरु ने अपनी शिक्षा के द्वारा शिष्य को आत्मबोध कराया, जिससे वह आत्मा के सर्वव्यापक स्वरूप को जान पाया। तत्पश्चात वह अपनी भक्ति से संसार में रहते हुए ही संसार से मुक्ति पाकर पर ब्रह्म में लीन होकर ब्रह्म स्वरूप हो गया।
यहाँ पर कबीरदास जी ने मनुष्य से देवता बनने में उनकी यही भाव व्यंजित हुआ है या अंतर्निहित है। अब इसमें <clears throat> इस दोहे में देखें कि दो बार बार आया है। प्रथम पंक्ति में है देवहाड़ी कै बार और दूसरी पंक्ति में है करत न लागी बार। तो देवहाड़ी कै बार, अब यहाँ बार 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 दोहराने का अर्थ है और दूसरे बार का मतलब देर, बिल्कुल देर नहीं लगी। तो यहाँ पर एक ही शब्द जब दो बार या दो से अधिक बार आते हैं और उसके अर्थ अलग अलग होते हैं तो वहाँ पर यमक अलंकार होता है। तो इस पद में, इस दोहे में यमक अलंकार है। इसमें, इस दोहे में कबीरदास जी ने गुरु के प्रति अपनी कृतज्ञता और समर्पण समर्पण का भाव अभिव्यक्त किया है। दूसरा जो दोहा है वो है कि सतगुर की महिमा अनंत, अनंत किया उपकार, लोचन अनंत उघाड़िया अनंत दिखावनहार। इसमें भी अपने गुरु की महिमा का वर्णन कबीरदास जी ने किया हुआ है और इसमें कहा है कि सतगुरु की महिमा अनंत, जो सच्चे गुरु हैं मेरे, उनकी जो महिमा है वह अनंत है। और अनंत किया उपकार, उपकार का मतलब उपकार, उनका मेरे ऊपर अनंत प्रकार से, न जाने कितने प्रकार से, जिसका कोई अंत न हो वो अनंत होता है, जिसकी कोई सीमा न हो, वो उन्होंने हमारे ऊपर अनंत प्रकार से उपकार किया हुआ है। और वो उपकार कैसा कि लोचन अनंत उघाड़िया, उन्होंने मेरे अनंत का मतलब जिसकी सीमा न हो या दिव्य के रूप में हम जान सकते हैं, और लोचन का मतलब होता आँख, लोचन अनंत या अनंत लोचन का मतलब हो गया दिव्य दिव्य दृष्टि। लोचन अनंत उघाड़िया, उघाड़िया का मतलब खोल दिया, उन्होंने मेरे दिव्य दृष्टि को खोल दिया है। दिव्य दृष्टि खोल करके अनंत दिखावण हार, और उन्होंने उस अनंत परम सत्ता परम पिता परमेश्वर को दिखा दिया है या वे दिखाने वाले हैं। तो इस प्रकार से, क्योंकि गुरु के बिना उस अनंत सत्ता, उस परम पिता परमेश्वर को जानना असंभव है। और इसीलिए कबीरदास जी कहते हैं कि मेरे गुरु ने मेरे मुझे दिव्य दृष्टि प्रदान की है और इस दिव्य दृष्टि के कारण ही मैंने उस अनंत सत्ता का, उस परम पिता परमेश्वर का दर्शन पाया है। इसलिए उनका मेरे ऊपर अनंत उपकार है, उनकी महिमा अनंत है।
इस प्रकार से ये दूसरा दोहा समाप्त हुआ। अब अगला आप लोग अपने स्क्रीन के सामने देखें, जो तीसरा दोहा है वो है, दीपक दिया तेल भरी बाती दई अघट, पूरा किया विषाहुड़ा बहुरी न आवऊं हट। अब ये बहुत ही महत्वपूर्ण दोहा है कबीरदास जी का। दीपक दिया तेल भरी, यहाँ पर दीपक, यहाँ पूरे दोहे में प्रतीकों का प्रयोग कबीरदास जी ने किया है, प्रतीकात्मक भाषा में ये कहे हैं। यहाँ पर दीपक का मतलब होता है ज्ञान रूपी दीपक। अब ये नहीं कि दीपक दे दिया और उसमें तेल भर दिया और बाती दे अघट, कभी न घटने वाली बत्ती दे दी, ये तो इसका साधारण अर्थ है। पूरा अर्थ ये है कि जो दीपक है ये प्रतीक है ज्ञान रूप, ज्ञान का। तो दीपक कैसा दिया गुरु ने? ज्ञान रूपी दीपक दिया। तेल भरी, इसमें जो तेल भरा गया है वो भगवत प्रेम रूपी तेल है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि दीपक दिया तेल भरी बाती दई अघट। अघट का मतलब होता है कभी न घटने वाली, और बाती उसमें पड़ी हुई है। जो दीपक में जलता है, जो कपड़े का लगाया जाता है या रुई का लगाया जाता है, वो बाती होती है। लेकिन यहाँ पर कबीरदास जी ने जो बाती कही है, यह बाती सुमृति का है, सुमिरण का है या स्मरण का है। भगवान के स्मरण रूपी बत्ती जो कभी घटने वाली नहीं होती, क्योंकि ईश्वर को जितना याद किया जाए, जितना स्मरण किया जाए, वह उतना ही बढ़ता जाता है। उनके प्रति प्रेम, उनके प्रति श्रद्धा बढ़ती जाती है। इसलिए कबीरदास जी कहते हैं कि इसमें कभी ना घटने वाली बत्ती दी गई है। क्यों? क्योंकि यह बत्ती साधारण बाती नहीं है, बल्कि भगवान के स्मरण रूपी बत्ती जो है उसमें डाली गई है। तो फिर से इसका देखें कि दीपक दिया तेल भरी बाती दई अघट। कबीरदास जी कहते हैं कि ज्ञान रूपी दीपक, उनके गुरु ने उन्हें ज्ञान रूपी दीपक दिया है और उसमें भगवत प्रेम रूपी तेल भर दिया है, और बाती जो कभी नहीं घटने वाली है वो कैसी है? भगवान के स्मरण रूपी बत्ती है वो। और इस प्रकार से इस संसार में आने के पश्चात पूरा किया विषाहुड़ा बहुरी न आवऊं हट। मैंने इस संसार में आकर के पूरा विषाहुड़ा यानी क्रय विक्रय, संसार में आने के पश्चात जो जीवन के लिए सांसारिक वस्तुओं की आवश्यकता होती है, जो भी साधन होते हैं, मैंने उन सभी चीज़ों को पूरा कर लिया है। और बहुरी न आवऊं हट, हट का मतलब बाजार होता है और बहुरी का मतलब फिर से, मुझे फिर से इस संसार में आने की आवश्यकता नहीं है।
मैं उस परम सत्ता में लीन हो गया हूँ। इस बात को बता दें हम कि कबीरदास जी का यह मानना है कि यह आत्मा उस परम पिता परमेश्वर जो परमात्मा है उसी का एक अंश है और हम लोग इस संसार में एक जीवात्मा के रूप में आए हैं। यह जीवात्मा उस परमात्मा का एक अंश है, लेकिन यह जीवात्मा इसी संसार में आकर के और मोह माया के जाल में फंस करके इसी संसार का हो जाता है। भगवान का स्मरण, ईश्वर का स्मरण वह भूल जाता है। कबीरदास जी का मानना है कि व्यक्ति का अंतिम उद्देश्य जो परमोद्देश्य है वो है ईश्वर की प्राप्ति या अपनी आत्मा का उस परमात्मा में विलीन कर देना, यही व्यक्ति का उद्देश्य है। और इसी उद्देश्य को पुष्ट करने के लिए ही कबीरदास जी इस बात को कहते हैं कि दीपक दिया तेल भरी बाती दई अघट और पूरा किया विषाहुड़ा बहुरी ना हट। मतलब मैं पूरी तरह से जो क्रय विक्रय और सांसारिक आवागमन और वस्तुओं का आदान प्रदान जितना भी मुझे करना था मैंने ये सब कर लिया है। बहुर न आवो हट, मुझे पुनः इस बाजार में या इस भव सागर में या इस संसार में आने की आवश्यकता नहीं है। तो दीपक दिया तेल भरी बाती दई अघट, पूरा इसको बार बार इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण दोहा है और प्रतीकों के माध्यम से कबीरदास जी ने बहुत ही ऊंची और अच्छी बात कही है। दीपक दिया तेल भर बाती दई अघट, पूरा किया विषाहुड़ा बहुरी न आवों हट। इस कबीरदास जी फिर से एक बार सुने कि कबीरदास जी कहते हैं कि गुरु ने उन्हें प्रेम रूपी तेल से भरा हुआ है और ज्ञान रूपी दीपक दिया है और उसमें कभी न घटने वाली एवं ईश्वर को पाने वाली लगन रूपी अक्षय बत्ती भी डाल दी है। इस अद्भुत ज्ञान रूपी दीपक के प्रकाश में कवि की सांसारिक वासना समाप्त हो गई है। अब उन्हें सांसारिक भावनाओं का क्रय विक्रय नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने जीवन का फेरा पूरा कर लिया है, यानी जो संसार के आवागमन का जो चक्र है वो पूरा कर लिया है। इसलिए इस संसार रूपी बाजार में उन्हें फिर से आने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि ईश्वर को पाने के बाद उनकी आत्मा ब्रह्ममय हो गई है, ईश्वरमय हो गई है, राममय हो गई है। इसलिए जो उनके परम ब्रह्म हैं, सनातन हैं, उनका जन्म और मरण ये नहीं होता है। ब्रह्म में विलीन हो जाने के बाद भी बाद कबीरदास जी को जन्म मरण से मुक्ति मिल गई एवं उन्हें संसार रूपी इस बाजार में फिर से दोबारा आने की आवश्यकता नहीं है।
अब आगे देखें जो चौथा पद है, चौथा दोहा है, बूढ़े थे परि उबरे गुरु की लहरी चमंक, भेरा देखा जरजरा उतरी पड़े फरंकी। बूढ़े थे पर उबरे, कबीरदास जी की भाषा बड़ी सीधी साधी और सधुक्कड़ी भाषा है और उसको समझना बड़ा आसान है। अर्थ लगाना तो आसान है, लेकिन वास्तविक जो भाव है वो बड़ा कठिन होता है। अब इसमें समझें कि बूढ़े थे पर उबरे, जो साधारण इसका अर्थ है कि बूढ़े का मतलब डूबे थे, परि, परि का मतलब किंतु, उबरे का मतलब उबर गए। बूढ़े थे परि उबरे, डूब तो गए थे पर उबर गए, बच गए, पार हो गए। गुरु की लहरी चमंक, क्यों बच गए? क्योंकि गुरु के जो लहरी है, कृपा रूपी तरंग, जो तरंग है उनकी चमक की, चमक का मतलब चमकी, यानी गुरु के कृपा रूपी जो तरंग है वो चमकी और उनके चमकने के कारण ही मैं बच गया, पार निकल गया, नहीं तो मैं डूब ही गया था। भेरा देखा जरजरा, भेरा का मतलब होता है नाव, और जर्जरा, जर्जरा का मतलब जीर्ण शीर्ण, कटा फिटा, पुराना, जरा जीर्ण या टूटा फूटा। तो टूटा फूटा या जरा जीर्ण भेरा नाव देख करके, यानी यह जो नाव थी संसार में आने के बाद, जिसे, जिस नाव के माध्यम से इस संसार रूपी भवसागर को पार करना था, जब कबीरदास जी कहते हैं कि जब मैंने देखा कि जिस नाव पर मैं बैठा हुआ हूँ और इस भवसागर को, इस संसार को पार करना चाहता हूँ और अपनी आत्मा को उस परमात्मा में मिलाना चाहता हूँ, वह नाव तो बड़ा जर्जर है, बड़ा जीर्ण शीर्ण है, बड़ा टूटा हुआ है, बेकार है। तो देख करके उतरी पड़े फरंग की, मैं तुरंत ही उतर पड़ा। फरंग के मतलब तुरंत ही उतर पड़े, तुरंत ही उस नाव से उतर पड़ा। लेकिन यह उतरने के क्रम में ये उतरे कैसे? ये गुरु की कृपा से। बूढ़े थे पर उबरे गुरु की लहरी चमंकी, भेरा देखा जरजरा उतरी पड़े फरंग। सांसारिक मोह माया में डूबे हुए कवि कबीर, किंतु जब गुरु की ज्ञान रूपी तरंग चमकी तो उन्हें यह पता चला कि संसार रूपी मोह माया की नाव अत्यंत जीर्ण शीर्ण है, जरा जीर्ण है, जिसमें बैठने पर डूबने की संभावना है। वे उस नाव से तुरंत उतर पड़े जिससे वे डूबने से बच गए। गुरु के ज्ञान रूपी तरंग ने उन्हें सांसारिक मोह माया की निस्सारता दिखाई कि यह निस्सार है, सांसारिक मोह माया निरर्थक है, क्योंकि इस मोह और माया के कारण ही व्यक्ति इस संसार के मोह माया में डूबा रहता है और संसार में फंसा रहता है और जो उसका अंतिम उद्देश्य है, परमोद्देश्य है, अपनी इस आत्मा को उस परमात्मा में विलीन करना, उससे वह चूक जाया, चूक जाता है। उन्होंने एक जगह कहा भी है कि माया महा ठगनी हम जानी, त्रिगुण फास लिए कर डोले, बोले मधुरी बानी। ये जो माया है ये महाठगनी है। माया महाठगनी हम जानी, माया बड़ी ही ठगनी है, बड़ी मीठी मीठी बातें बोलती है और बोल करके इसी संसार में फंसाए रखती है। और व्यक्ति जो उसका अंतिम उद्देश्य है, जो उद्देश्य है, उस उद्देश्य से विमुख हो जाता है। तो <clears throat> इसमें मोह माया की निस्सारता उन्होंने इस पूरे दोहे में दिखाया है। ईश्वर को पाकर ही कवि भवसागर को पार कर सके। और जो कवि कबीरदास जी हैं उनका कहना यह है कि गुरु के ज्ञान के प्रभाव से ही यह सारी चीज़ें संभव हो पाईं और मैं इस संसार में या इस भवसागर में डूबने से बच पाया। अब आगे देखें, ये चौथे दोहे तक हो गया है। पांचवा जो दोहा है वो है चिंता तो हरि नाव की और न चिंता दास, जे कछु चितवई राम बिन सोई काल के पास। वही काल के पास होते हैं। बहुत बहुत ही अच्छा दोहा है कबीरदास जी का। अब इसमें देखें कि चिंता तो हरि नाव की, चिंता तो मुझे हरि के नाव, नाव का मतलब नाम, मुझे चिंता तो हरि नाव की है। चिंतन, चिंता यहाँ चिंतन से संबंधित है, तो चि, मुझे चिंतन या सबको चिंतन हरि के नाव की, नाम की करनी चाहिए और न चिंता दास, इस दास को और किसी चीज़ का चिंतन या चिंता नहीं है। और जे कछु चितवई राम बिन, जो राम के बिना चितवते हैं मतलब चिंतन करते हैं, सोई काल के पास, वही व्यक्ति काल के पास में होता है, फंदे में होता है, वही काल के बंधन में आता है। तो राम के बिना चिंतन काल के पास जाने के बराबर होता है। लेकिन यहाँ जो राम, इन्होंने जिस राम शब्द का इस्तेमाल किया है कबीरदास जी ने, यह राम दशरथ सुत राम या दशरथ पुत्र राम न हो करके निर्गुण निराकार राम है। वो बार बार कहते हैं कि निर्गुण राम जपौ रे भाई, निर्गुण राम जपौ रे भाई। वो निर्गुण राम की बात करते हैं, उनके राम निर्गुण निराकार रूप है। कबीरदास जी भक्तिकालीन काव्य में जो निर्गुण भक्ति धारा है, निर्गुण भक्ति धारा के अंतर्गत ज्ञानाश्रयी शाखा के में आते हैं, यानी ज्ञान के बल पर उस ईश्वर को, उस परम सत्ता को पाना। और जो इनके ईश्वर हैं वो ब्रह्म हैं, निर्गुण राम हैं, निर्गुण राम जपहु रे भाई, इसीलिए वो कहते हैं। तो चिंत अब इसमें दोहे में देखें कि चिंता तो हरि नाव की और न चिंता दास, जे कछु चितवई राम बिन, जो राम के बिना चिंतन करते हैं सोई काल के पास, वही काल के पास होते हैं। अब इसकी पूरी व्याख्या देखें कि इस नासवान संसार में यदि चिंतन करना है तो ईश्वर के नाम का ही करना चाहिए। ईश्वर के भक्त सिर्फ उनका ही चिंतन करते हैं, वे अन्य किसी सांसारिक वस्तुओं की चिंता नहीं करते हैं। वे इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि ईश्वर का चिंतन करने के अतिरिक्त यदि अन्य सभी सांसारिक वस्तुओं का चिंतन करना मृत्यु के समान बंधन में डालने वाला है, वही काल के पास जाते हैं जो राम के बिना चिंतन करते हैं। इसका कुल मिलाकर के आशय ये है कि ईश्वर का चिंतन करने से ही मोक्ष या मुक्ति मिलती है, किंतु ईश्वर नाम के चिंतन के अतिरिक्त अन्य सांसारिक वस्तुओं का चिंतन करने से जन्म मरण के चक्रों से छुटकारा नहीं मिलता है। पुनः इस संसार में आना पड़ता है और अनेक अनेकानेक योनियों में व्यक्ति को भटकना पड़ता है। कभी चिड़िया के रूप में, कभी जानवर के रूप में, कभी कीड़े मकोड़े के रूप में, कभी मनुष्य के रूप में। इस तरीके से इस संसार में न जाने कितनी योनियों, जो योनियां हैं, उसमें आना पड़ता है और इसी संसार में फंस करके रह जाना पड़ता है। इसलिए वो जो भी राम के बिना चिंतन करते हैं वो जन्म मरण के चक्रों से छुटकारा उनको नहीं मिलता है, जो मनुष्य के लिए बंधन के समान है। अब अगला दोहा देखें कि तू तू करता तू भया मुझ में रही न हूँ, बारी फेरी बलि गई जित देखूं तित तू। तू तू करता तू भया, यहाँ कबीरदास जी कहते हैं कि तू तू करता, इसका मतलब तेरा नाम लेते लेते, हे ईश्वर हे परमात्मा, तू तू करता तू भया, मैं तू तू करता, राम राम करते स्वयं राम मैं हो गया, स्वयं ईश्वर मैं हो गया। और मुझ में रही न हूँ, मुझ में रही न हूँ, हूँ का मतलब अहंकार, और जब मैं स्वयं ईश्वर में हो गया तो मेरे अंदर का जो अहंकार है वो तिरोहित हो गया, वो समाप्त हो गया, वो हट गया। तू तू करता तू भया मुझ में रही न हूँ, तू ईश्वर करते करते, ईश्वर के नाम का स्मरण करते करते, राम राम करते करते मैं स्वयं राम मैं हो गया, मुझ में रही न हूँ, मेरे अंदर का जो अहंकार है वो अपने आप समाप्त हो गया।
और बारी फेरी बलि गई जित देखूं तित तू, बारी फेरी बलि गई। बारी फेरी का मतलब होता है जन्म मरण का चक्र जो पूरा किया। तो बारी फेरी बलि गई, बलिहारी हो जाती है। जो मेरा संसार में आवागमन का चक्र था वो अपने आप समाप्त हो गया। और अब इस स्थिति में जित देखूं तित तू, मैं जो कुछ भी देखता हूँ उसमें तू ही तू ही नजर आता है। अर्थात जिन भी वस्तुओं को देखता हूँ, जिन लोगों को देखता हूँ, जिन चीज़ों को देखता हूँ, सब राममय मुझे दिख दिखता है, दिखने लगा है। फिर से इसका अर्थ देखें कि तू तू करता तू भया मुझ में रही न हूँ, बारी फेरी बल गई जित देखूं तित तू। कबीरदास जी कहते हैं कि उनकी आत्मा परमात्मा पर न्यौछावर हो जाती है, क्योंकि परमात्मा में विलीन हो जाने से ही उन्हें संसार के बंधनों से छुटकारा मिला है, सांसारिक आवागमन के चक्र से उनको मुक्ति मिली हुई है। कबीरदास जी कहते हैं कि मैं जहाँ भी अब देखता हूँ वहाँ मुझे परमात्मा के दर्शन होते हैं, अर्थात अब मुझे हर जगह परमात्मा ही परमात्मा दिख रहे हैं। सर्वम खल्विदं ब्रह्म अहम ब्रह्मास्मि, इसमें है सर्वम खल्विदं ब्रह्म, जे ब्रह्म की व्याप्ति हर जगह है, क्योंकि यह आत्मा उस परमात्मा का एक अंश है और इस संसार में हर आत्मा में एक परमात्मा वास करता है, लेकिन मोह माया के कारण वह उसके वास्तविक स्वरूप को, आत्मा के वास्तविक स्वरूप को नहीं पहचान पाता है। अब आगे देखें सातवां जो पद है, सातवां पद है कबीर सूता क्या करे काहे न देखे जागी, और जाके संग ते बिछुड़िया ताही के संग लाग, जिसके संग से बिछुड़ गया है। अर्थ देखें कि कबीर सूता क्या करे, अब यहाँ कबीर मनुष्यों के लिए कहते हैं, समस्त मानव जाति के लिए कहते हैं कि हे मनुष्य, तू मोह रूपी निद्रा में पड़ा हुआ है ये, और ये तुम पढ़ करके मोह रूपी निद्रा में पढ़ करके क्या कर रहे हो। कबीर सूता क्या करे, सो करके क्या कर रहे हो। काहे न देखे जाग, जग करके तू जाग कर वास्तविक तथ्य को क्यों नहीं देखता है। जाके संग ते बिछुड़िया, जिसके संग से तुम बिछुड़ गए हो, अलग हट गए हो, अपना एक अलग अस्तित्व समझ रहे हो, वह तुम्हारा यह सोचना गलत है। ताही के संग लाग, तुम्हें उसी के संग लगना चाहिए, अर्थात उस परमात्मा के संग लगना चाहिए, उस ईश्वर के संग लगना चाहिए।
कबीर सूता क्या करे काहे न देखे जाग, जाके संग तय बिछुड़िया ताही के संग लाग। हे मनुष्य, तुम सो करके मोह माया में फंस करके क्यों सो रहे हो? काहे न देखे जाग, जग करके क्यों नहीं देखते हो कि जाके संग तय बिछुड़िया, जिसके संग से तुम बिछुड़ गए हो, अलग हो गए हो, अपना अलग अस्तित्व समझ रहे हो, ताही के संग लाग, उसी के संग तुम्हें लगना चाहिए या उसी का स्मरण करना चाहिए। वास्तव में मनुष्य अपना अलग कोई अस्तित्व है ही नहीं, वे परमात्मा से ही बिछड़े हुए जीवात्मा हैं जो उनसे अलग होकर सांसारिक कष्टों का भोग रहे हैं। उन्हें परमात्मा का सामीप्य प्राप्त करना चाहिए जिससे उन्हें सांसारिक कष्टों से मुक्ति मिले। अतः संसार सांसारिक कष्टों के मुक्ति पाने के लिए परमात्मा से एकाकार करना आवश्यक है या उस परमात्मा में अपनी इस आत्मा को विलीन कर देना परम आवश्यक है। जीवात्मा परमात्मा का एक अंग है। मानव शरीर धारण करके अज्ञानतावश वह परमात्मा से बिछुड़ जाता है, पुनः ज्ञान पाकर उससे मिलता है। अज्ञान को ही यहाँ पर कबीरदास जी ने निद्रा और ज्ञान को जागृति बताया है, यानी जो ज्ञानवान है वो जग रहा है और जो अज्ञानी है वो सो रहा है। तो सभी अज्ञानियों को संबोधित करते हुए कबीरदास जी कहते हैं कि कबीर सूता क्या करे काहे न देखे जागी, जाके संग तय बिछुड़िया ताही के संग लग। जिसके संग से आप बिछुड़ गए हो उसी के संग जा कर के लग जाओ। इस प्रकार से जो इस वीडियो में सात दोहों तक ही दिया गया था, तो ये प्रथम वीडियो जो साखी का प्रथम भाग है ये समाप्त होता है। आगे दूसरे वीडियो में आठवें दोहे से आगे जो है हम उसकी व्याख्या करेंगे।